आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं रविवार यानी कि 4 फरवरी 2024 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रयास्त पर आधारित है। पंचांग एक संस्कृत का ही शब्द होता है जिसके शाब्दिक अर्थ होते हैं पांच अंगों से निर्मित, और वो पंचांग के पांच अंग होते हैं तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीजों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। किसी भी शुभ कार्य को, अच्छे कार्य को करने के लिए हमें जरूरत होती है एक अच्छे मुहूर्त की, और एक अच्छे मुहूर्त का चयन एक अच्छे पंचांग को देखकर ही कर सकते हैं जिनमें इन सभी चीज़ों की जानकारी बिल्कुल सटीकता से दी गई हो। तो इन्हीं सभी चीज़ों की संपूर्ण सटीक जानकारी जो कि रविवार 4 फरवरी 2024 के लिए मैं आपके लेकर उपस्थित हूं। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी हो पाए। पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छे लगे तो इसे लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण पंचांग आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना उन लोगों को दे दें जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनकी मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं रविवार 4 फरवरी 2024 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। आज है विक्रम संवत 2080, शक संवत 1945, कली संवत 5125, माह माघ माह, पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु शिशिर ऋतु, आयन उत्तरायण रहने वाला है। तिथि आज की नौवीं रहेगी, दिन के बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक, तदुपरांत दसवीं तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र अनुराधा रहने वाला है रात्रि के तीन बजकर अट्ठारह मिनट तक, तदुपरांत ज्येष्ठा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण आज का गर रहेगा दिन के बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक, तदुपरांत वणिज करण आरंभ होगा जो कि रात्रि के बारह बजकर इक्कीस मिनट तक रहने वाला है। फिर देर रात्रि में वृष्टिकरण यानी कि भद्रा आरंभ होगा। योग आज का वृद्धि रहने वाला है सुबह के आठ बजकर दस मिनट तक, तदुपरांत ध्रुव योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल पश्चिम दिशा में है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का पान रहने वाला, पान का छोटा टुकड़ा भी खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे उसमें आपको सफलता लगेगी। चंद्र राशि वृश्चिक रहने वाली है, वृश्चिक राशि में चंद्रमा विराजित रहेंगे आज। आज जिनका भी जन्म होगा उन सब की राशि जो है वो वृश्चिक ही रहने वाली है। व्रत त्योहार में आज ऐसा कुछ नहीं है। सूर्य राशि मकर राशि, सूर्य नक्षत्र श्रवण नक्षत्र, सौर माह माघ माह रहने वाला है। आइए एक नजर आज के सूर्योदय और चंद्रोदय की स्थिति पर नजर डालते हैं। सूर्योदय सुबह के सात बजकर आठ मिनट पर होगा, सूर्यास्त शाम के छह बजकर दो मिनट पे, चंद्रोदय रात्रि के दो बजकर पैंतालीस मिनट पे, चंद्रयास्त दिन के बारह बजकर अट्ठारह मिनट पे होने वाला है। ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए भी एक नजर आज के Shubh Choghadiya की स्थिति पर नजर डालते हैं। आज का शुभ समय दिन के एक बजकर सत्तावन मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर अट्ठारह मिनट तक। चर समय आज का सुबह के आठ बजकर उनतीस मिनट से लेकर सुबह के नौ बजकर इक्यावन मिनट तक। लाभ समय सुबह के नौ बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दिन के ग्यारह बजकर तेरह मिनट तक। अमृत समय दिन के ग्यारह बजकर तेरह मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की Shubh Choghadiya. आइए अब एक नजर आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर नजर डालते हैं। राहु काल एक अशुभ समय होता है, रहने वाले शाम के चार बजकर चालीस मिनट से लेकर शाम के छह बजकर दो मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचिए, इसमें आपको असफलता लग सकती है। गुलिक काल एक शुभ मुहूर्त होता है, रहने वाले दिन के तीन बजकर अठारह मिनट से लेकर शाम के चार बजकर चालीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता लगेगी। प्रदोष काल शाम के छह बजकर दो मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर उनतालीस मिनट तक। निश्चित काल रात्रि के बारह बजकर आठ मिनट से लेकर रात्रि के ही एक बजकर एक मिनट तक रहने वाला है। अभिजीत मुहूर्त दिन के बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर सत्तावन मिनट तक रहने वाला है। इस समय में भी कोई छोटा मोटा कार्य है आपका तो उसे आरंभ किया जा सकता है। विजय मुहूर्त दिन के दो बजकर चौबीस मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर सात मिनट तक। गोधली मुहूर्त शाम के पांच बजकर पचास मिनट से लेकर शाम के छह बजकर चौदह मिनट तक। और आज का ब्रह्म मुहूर्त सुबह के पांच बजकर बाईस मिनट से लेकर सुबह के सात बजकर सात मिनट तक रहने वाला है। तो तो ये था आज का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।